सर, आपको मूवी कैसी लगी Section 375?
Section 375 मूवी बहुत अच्छी लगी, पिक्चर देखने लायक है। मी टू कंपेन के ऊपर पिक्चर बनाई है, डायरेक्शन बहुत ही अच्छा है। Akshaye Khanna और Richa Chadha ने वकील का रोल किया है, बहुत ही उम्दा तरीके से रोल को जजमेंट दिया है।
पिक्चर बहुत ही अच्छी है। Akshaye Khanna और Richa Chadha ने बहुत अच्छा काम किया हुआ है और ये मीटू मूवमेंट के ऊपर बेस्ड पिक्चर है और जो लड़कियों के साथ रेप वगैरह हो जाते हैं तो ये कहीं ना कहीं हमारे समाज के लिए मतलब बहुत ही गलत बात है।
बहुत बढ़िया लगी और मैं बहुत खुश हूँ कि हमारी इंडस्ट्री, मैं भी उसका पार्ट हूँ और ऐसी फिल्में बन रही है। एक तरफ ड्रीम गर्ल है, वो बहुत अच्छी एंटरटेनमेंट थी, और ये एक तरफ से दूसरी है। दोनों फिल्मों का कोई कॉम्बिनेशन नहीं है, लेकिन अपनी अपनी जगह दोनों फिल्में बेस्ट है। इस फिल्म में क्या है कि बहुत, जैसे आर्टिकल 15 आई थी, उस तरह से इसमें एक रेप के और 375 जो आर्टिकल है उसको हाईलाइट किया गया और बहुत बढ़िया से डायरेक्टर ने इसको किया है, कुछ थोपने की कोशिश नहीं की है और स्क्रीन प्ले अच्छा है।
ओके, इसी के साथ में फिल्म
स्टोरी कितनी पसंद आई इस मूवी?
स्टोरी तो क्या है, ये तो एक आर्टिकल है, सेक्शन है और वो देश के कानून के अंतर्गत है। अब हाई प्रोफाइल जो केस होता है वो किस तरह होता है और किस तरह उसमें वकील लोग उसको बदलते हैं, वो सब बताया है।
Akshaye Khanna का कम बैक ज़बरदस्त है ये, और Akshaye Khanna शुरू से एक ब्रिलियंट एक्टर थे, बट उस वक्त उस तरह का सिनेमा नहीं बनता था। मुझे लगता है उनका ये राइट टाइम है Akshaye Khanna का, क्योंकि इस वक्त इस तरह के फिल्में आ रही है जिसमें Akshaye Khanna कोई नाचने कूदने वाले हीरो नहीं है, Akshaye Khanna एक एक्टर है, तो वो उनकी इसमें परफॉर्मेंस देखता है और फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट वही है, वो जब जब स्क्रीन पे आते हैं कुछ नहीं। और Richa Chadha ने बहुत अच्छा काम किया है, Meera Chopra का भी प्रेजेंस, स्क्रीन प्रेजेंस बहुत अच्छा है, उन्होंने अपने रोल को निभाया और टोटल कंप्लीट एक बहुत अच्छी फिल्म है, डायरेक्शन भी अच्छा है और अगर आप एंटरटेनमेंट से हटके कुछ अच्छी फिल्में देखना चाहते हैं तो ये आपके लिए फिल्म है।
तो आपको क्या लगता है इस टाइप की मूवी बननी चाहिए?
इस टाइप की मूवी बननी चाहिए, लेकिन अभी मी टू कंपेन बंद हो गया पूरा। पहले बहुत चला था, अभी तो नाम मात्र का भी नहीं है।
एज एन ऑडियंस मतलब कितना आपको इम्प्रेस कर पाई है?
मुझे काफ़ी इम्प्रेस किया, अगर 100 में से कहूँ तो 75% मैं इसको दूंगा।
ओके, इसी के साथ में लगता है कि मतलब इस तरीके की फिल्मों को और बढ़ावा देना चाहिए, इस तरीके की फिल्मों को और आना चाहिए और दर्शक भी उनको मतलब क्या बोलना चाहिए?
इसमें इस तरह के फिल्मों को बढ़ावा देना चाहिए, लेकिन इसमें दिखा है कि 5 में से 2 केस ही आते हैं, 3 तो चुपचाप दब जाते हैं। उसका मेन कारण कि जो बोलना पड़ता है लड़की को, विक्टिम को, वो पहले पुलिस में बोलना पड़ता है, फिर फोरेंसिक साइंस में बोलना पड़ता है, फिर कोर्ट में बोलना पड़ता है, फिर डिफेंस होता है, फिर हाई कोर्ट में होता है। लगातार वो बोल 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 के थक जाती है, टूट जाती है। जो सच्ची विक्टिम है वो तो फंस जाती है कि ये मैंने क्या किया।
ओके, या इसी के साथ में बात करें जो डायरेक्शन आपको कैसा लगा?
डायरेक्शन बहुत अच्छा है, उम्दा डायरेक्शन एकदम।
एंड कितने स्टार देना चाहिए?
स्टार तो देखिए कॉमर्शियली तो 3 3.5 स्टार ही बनते हैं, क्योंकि सबको ये पसंद नहीं आएगी, क्योंकि कोई नाच गाना या लव स्टोरी या बड़े स्टार या इंटरटेनमेंट बोल के नहीं है।
5 out of 5.
3.5।
Thank you.
Thank you.